तथागत बुद्ध ने बताया, श्रद्धावान उपासक में ये 10 गुण होने चाहिए। एक, श्रद्धावान उपासक अपने भिक्षुओं के साथ सहानुभूति रखता है। दो, श्रद्धावान उपासक धर्म को सबसे ऊंचा समझता है। तीन, श्रद्धावान उपासक यथाशक्ति दान देता है। चार, श्रद्धावान उपासक धम्म को गिरते देख उसे उठाने का पूरा प्रयास करता है। पांच, श्रद्धावान उपासक सत्य धारणा करने वाला होता है। छह, श्रद्धावान उपासक कौतूहल के मारे जीवन भर दूसरों मतों के फंदे में नहीं पड़ता। सात, श्रद्धावान उपासक शरीर और वचन का पूरा संयम रखता है। आठ, श्रद्धावान उपासक शांति चाहने वाला होता है। नौ, श्रद्धावान उपासक एकता प्रिय होता है। दस, श्रद्धावान उपासक केवल दिखाने के लिए धम्म का आडंबर नहीं करता, किंतु यथार्थ में बुद्ध, धम्म और संघ की शरण में जाता है। ये सभी।
गुण श्रद्धावान उपासक के मन में विद्यमान होना चाहिए। भवतु सब मंगलं रखंतु सब देवता। सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो।